अक्सर दोस्त स्वाल करते हैं कि हम अपने Android फोन में कितने GB तक का Memory Card लगा सकते हैं या OTG की बात करें तो हम अपने फोन में कितने GB तक की Pin Drive लगा सकते हैं, कितने GB तक External Hard Drive लगा सकते हैं तो आज आप इस वीडियो देखते रहें क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपसे इन ही के बारे में बात करने वाला हूँ असलाम लेकुम दोस्तो मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं TechInfo EDU तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों बात करें iPhone की तो iPhone में तो आपको SD Card की Option ही नहीं मिलती लेकिन बहुत से Android Smartphone में आपको SD Card की Option मिल जाती है आपने लिखा हुआ देखा होगा अप टू 16 GB, अप टू 32 GB या अप टू 64 GB तो असल में यहां पर हकीकत क्या है कि क्या वो लिमिट्स हैं और कैसे आप उन Smartphones में कितने GB तक SD Card इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों ये वीडियो एंट तक देखते रहे हैं क्योंकि आज मैं आपको यही सब बातें बताने वाला हूँ अब दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं SD Cards की तो SD Cards आपको अलग-अलग Size में मिल जाती हैं जैसे Micro SD Card, Mini SD Card, SD Cards तो ये तो बात हुई Physical Size की लेकिन आपके phones में आपको मिलता है Micro SD Card अब यहाँ पर Capacity के बारे में बात करें तो आपको अलग-अलग category मिलती है तो सबसे पहले आए SD Cards जिनकी लिमट थी 2 GB तक फिर आए SD HC Card जिनकी लिमट हो गई 32 GB तक और इन Cards को नाम दे दिया गया SD High Capacity Cards और इसके बाद आए SD XC Cards जिनको नाम दिया गया SD Extended Capacity और इनकी लिमट हो गई 2 TB तक लेकिन अभी तक आपको 2 TB का Card देखने को नहीं मिलता लेकिन आने वाले वकत में 2 TB तक का Micro SD Card बन जाएगा अब दोस्तों compatibility को देखें तो आपके पास जो भी standard है या फर्ज कर लें कि आपके पास SD XC वाला standard है तो आप उससे नीचे वाले जो भी standard है SD XC है या SB है तो आप बड़ी ही आसानी से उन Card का स्पोर्ट ले सकते हैं हाला कि यह backward compatible है forward compatible नहीं है इसलिए आपने अक्सर फून की specification में पढ़ा भी होगा कि आप इस फून में 32 GB तक का Memory Card लगा सकते हैं तो for example आपका फून स्पोर्ट करता है SDHC को तो आप अपने फून में 32 GB तक Memory Card लगा पाएंगे 64 GB, 128 GB या 256 GB का Card नहीं लगा पाएंगे अब कई बार आपने specification में ये भी पढ़ा होगा कि आप 2 TV तक Memory Card लगा सकते हैं तो दोस्तो इसका मतलब है कि उस फून में आपको SDXC का स्पोर्ट मिलता है तो दोस्तो ये तो बात होगी SD Card Standards की लेकिन यहाँ पर एक और जरूरी बात भी है जो है File System अब आपके पास चाहे 2 GB का Memory Card हो या 256 GB का Memory Card हो तो उस Card में आपको जो Data Store करना है या Read or Write करना है तो इस काम के लिए आपको चाहिए होता है एक File System जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम जो Commonly Use करते हैं FAT32 या NTFS या XFAT वगरा अब ये Standards हैं ये बनाए है Microsoft में और अगर Cards में इन Standards की बात करें तो SD और SDHC में आपको मिलता है FAT32 सिस्टम और SDXC में जो Standard दिया गया है वो है XFAT का अब दोस्तों यहाँ पर चाहे कोई भी Mobile बनाने वाली कंपनी हो या SD Card बनाने वाली कंपनी हो और अगर ऐसी कंपनियां उन File System को Use करती है तो उनको Royalty Pay करनी पड़ती है लाइसेंस लेना पड़ता है Microsoft से क्योंकि वो कंपनियां Microsoft के बनाये गए Standard को Use करती है अब दोस्तों FAT32 की Limit है 4 GB तक तो मिसाल के तोर पर आपने देखा होगा कि फर्ज करें कि आपके पास 32 GB की Pin Drive है जो बिलकुल खाली है और आपके Laptop या Computer में जो एक Movie है फर्ज करें वो है 8 GB की तो आप उस Movie को कभी भ FAT32 सिस्टम में Format किया हुआ है तो इसी तरह अगर मैं आपसे XFAT की बात करूं तो इसमें कोई Limit नहीं है आप चाहे तो बड़ी Files को भी Create कर सकती है लेकिन Microsoft को Royalty देनी पड़ेगी तो इसलिए अकसर Smartphone बनाने वाली कंपनियां क्या करती है कि मिसाल के तोर पर हम बात करें किसी भी कंपनी की तो phone की specification में आपको लिखा हुआ मिलता है कि up to 32GB अब फर्स करें कि उस phone में जो आपको card slot मिलती है वो है SDXC Standard Base मतलब कि आप उस slot में 128GB लगा सकते हैं 256GB लगा सकते हैं कोई problem नहीं है लेकिन आपको जो format इस्तमाल करना पड़ेगा वो है FAT32 का अब अगर अब अपने phone में memory card डालती हैं तो हो सकता है कि screen पर message आ जाए कि card को format करें और जब आप format पर click करते हैं तो वो हो जाएगा FAT32 में और फिर आप उसे इस्तमाल कर पाएंगे अब आप ये काम किसी third party formator से भी कर सकते हैं लेकिन windows में ये सवलत आपको नहीं मिलेगी क्योंकि format करने का option मिलेगा ही नहीं क्योंकि इसमें जो standard है वो है FAT का अब दूस्तों हम बात करें OTG drives की तो अगर आपका phone OTG को support करता है तो यहाँ पर कोई limit नहीं है चाहे 32 GB का pin drive हो चाहे 64 GB का हो चाहे 1 GB का pin drive हो तो यहाँ पर OTG support करने वाला phone उस format को read कर सकता है इसलिए आप उसमे format का support नहीं है और आप अपने phone में XFAT वाला pin drive लगाते हैं तो वो उसमें support नहीं करेगा और अगर आप उसे format करतें FAT32 में तो आपका phone उसे support करेगा इसी तरह दोस्तों hard drives की बात करें तो इसमें भी कोई limit नहीं है कि आप सिरफ 1 TB तक लगा सकते हैं 2 TB तक लगा सकते हैं output में आपको इतनी power नहीं मिलेगी कि वो 1 TB या 2 TB hard disk को run कर सकें फिर दूसरी बात कि आप जो hard drive लगा रही है उसे आपने किस format में format किया हुआ है अब अगर वो FAT32 है तो वो आपके phone में अराम से चल जाएगी लेकिन शर्त यह है कि आपका phone उसे ठीक तरीके से power supply दे सके और अगर hard NTFS में format है तो ऐसे में चाहे आपका latest phone है नहीं चलेगा तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो में पता चल गया होगा कि कैसे आप अपने phone में ज्यादा capacity वाले memory cards को use कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर limit जो है वो है SD, SDHC और SDXC की और कुछ cases में जो file format FAT32 और NTFS या XFAT उनका भी ध्यान रखना पड़ता है तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और अगर आपका कोई भी स्वाल हो या राय हो तो वीडियो के नीशे कुमेंट जरूर कीजिएगा और अगर अगर अभी तक आपने Tech Info ADU को सबस्क्राइब नहीं किया तो Tech Info ADU को सबस्क्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक भी कर दीजिए शेर भी कर दीजिए क्योंके मैं आपके लिए रुजाना यहाँ पर इसी तरह की Tech वीडियो लेकर आता रहता हूँ तो अभी के लि नेक्स वीडियो में इन्शाला मलाकात होगी अपना ख्याल रखियेगा अल्ला हाफिज